यहाँ पर जो तरीका हम बताने जा रहे हैं, अभी लगातार क्वेश्चन यूँ ही हटा देंगे। तरीका जो बताने जा रहे हैं वो ब्रह्मास्त्र ऑफ़ सक्सेस है। देखो, आपको अच्छे से मालूम है क्या कि जिसके लास्ट में, देखो पहले बात सुनो, जैसे वन, एक बटा तीन दिख जाए नीचे, हर में एक बटा तीन दिख जाए, एक बटा सात दिख जाए, एक बटा ग्यारह दिख जाए, एक बटा तेरह दिख जाए, ऐसे करके दिख जाए, यानी इसके मल्टीपल नीचे दिख जाए, तो ये सब हमारे नॉन टर्मिनेटिंग होंगे। कौन से होंगे? नॉन टर्मिनेटिंग, यानी आसांत दशमलव। कौन सा होगा? आसांत दशमलव होगा। मेरी बात को समझ रहे हो? जिसके नीचे इसके मल्टीपल बचे वो सारे आसांत होंगे, शांत ही नहीं होंगे। और शांत दशमलव का अर्थ क्या है? टर्मिनेटिंग डेसिमल। शांत का मतलब जैसे हमारा, जैसे जैसे 2.1 आ रहा है तो दशमलव हटाओ नीचे 10, तो ये 10 किसका मल्टीपल है? 2 और 5 का है। आसांत के नीचे हमेशा 3 का या 7 का या 11 या 13 या 17 या 19 ऐसे मल्टीपल होंगे, जिससे उसका भाग, समझ लो, आसान, नॉन टर्मिनेटिंग, दशमलव के बाद संख्या आती रहेगी, आती रहेगी, आती रहेगी। और ये स्पीड से हम लोग ऐसे करने वाले हैं कि आप कहोगे वाई दिस कोलावरी, अभी अभी का अभी कहने वाले हो, इतनी स्पीड से होगा। जैसे ये क्वेश्चन पहले समझो, हमसे कहता भैया शांत दशमलव बता दो, तो यही आंसर, यहां सात है, यहां तीन है, यहां नौ है, ये होने नहीं, मुद्दे खत्म। कैसा लग रहा है? वाई दिस कोलावरी। यहां देखो हमसे कह रहा भैया शांत दशमलव बता दो, यहां पेशेंस रखना वरना खेला हो जाएगा, शांत चाहिए। पहले समझो, सात से सात गया, नीचे एक सात बना रहा है, यानी ये आसांत है। यहां भर भर के सात है तो आसांत ही है। यहां देखो, यहां थोड़ा सा सात से ऊपर गया तो ग्यारह बार में नीचे तीस आया, तो तीन का भी मल्टीपल बना है तो ये आसांत है, यानी C is the right answer. Sir यहां तो नीचे भी तीन का है, वाई दिस? अरे देवता एक बटा चालीस हो गया, ये पंद्रह से भाग तो दो, क्योंकि नीचे का तीन कट गया, तीन बना होना चाहिए, समझ गए ना? असली खेला तो अब होगा। चालीस के बाद इकतालीस, कहता भैया दशमलव विस्तार बताओ। देखो देखा ये जाए, पहले तो ये देखो ये संख्या होगी नहीं, ये होगी नहीं, इन दोनों में से कौन सा आंसर होगा? देखो इसे डेसिमल एक्सपेंशन बोला जा रहा है, यानी एक पैटर्न जो नहीं होता इकाई दहाई सैकड़ा वाला, उसको फॉलो करने के लिए बोला जा रहा है। एक्चुअल में ये जो वैल्यू है ये 1.09 लिखी है, पर देखा जाए कि अब पेपर में बच्चा कहे कि ए सही या सी सही, सर दोनों से सेम आ रहा है, इसमें हम ए को सही बोलेंगे। रीजन क्या है कि जब हम लिखेंगे तो वन ऐसे प्लस, अब ये जीरो है तो जीरो बटा चाहे नीचे दस लिख दो, चाहे सौ लिख दो, चाहे हजार लिख दो, जो तुम्हारी इच्छा, जीरो बटा दस, और इसे नौ बटा सौ के नाम से ही बोला जाता है। तो इसके हिसाब से क्योंकि हमें एक एक्सपेंशन के फॉर्म में लिखना है तो फिर A is the right answer, वरना तो फिर आप संघर्ष करते रहो, ए और सी दोनों चिल्लाते रहो, पर ए को ही आंसर हम सही घोषित करेंगे, ठीक है। क्योंकि एक फॉर्म में नहीं, हम लोग इकाई दहाई सैकड़ा ऐसे बोलते हैं ना कि इकाई के बाद सीधे सैकड़ा बोल जाते हैं, बस उसी हिसाब से इसके पैटर्न को लिखना है। ये कहना मतलब है इसका कि लिख के दिखाओ दशमलव प्रस्तार विस्तार, तभी तो क्वेश्चन दिया पेपर में, वरना काहे को देता। इनमें से किस परिमेय संख्या का दशमलव विस्तार आसान है, नॉन टर्मिनेटिंग। पहली बात तो यहाँ एरर है, ये दो का स्क्वायर होगा और ये दो का स्क्वायर है। इस एरर को सही कर लेना, या तो फिर आंसर ही गलत होंगे सारे, फिर सारे ऑप्शंस गलत है, वरना इस एरर को सही करो, साफ सुथरी बात है। देखो ये दो पांच का मल्टीपल है, ये दो पांच का मल्टीपल, इन दोनों को भूल जाओ, ये भी दो पांच का ही मल्टीपल है, तो ये हमारा नॉन टर्मिनेटिंग होगा, नॉन टर्मिनेटिंग होगा। और अगर पेपर में ये चीज अगर होती कि ये तीन ही था, नीचे तीन ही था और यहां सात है, यहां तीन ही था, तो फिर दो ऑप्शंस हो जाते पेपर में, सी और डी, यानी या तो पेपर में गलत आया या किताब ने गलत छाप दिया, बस ये चीज है। बात समझ में आए? तो हमने तीन को दो किया तो डी आंसर बता रहा हूं, बोलो बोलो, टेल टेल, तो D is the right answer, यानी नॉन टर्मिनेटिंग कौन सा होगा भाई, सात से जाएगा नहीं उन्नीस, तो यही नॉन टर्मिनेटिंग है। बयालीस के बाद तिरालीस, कहता तीन बटा आठ का दशमलव प्रस्तार। देखो हमने कई बार आपको बताया कि बच्चा एक बटा आठ को हमने कई बार बताया कि एक बटा आठ को हम लोग क्या बोलते हैं, तो बच्चा कहता दशमलव एक दो पांच बोलते हैं। तीन बटा आठ को क्या बोलोगे, दशमलव तीन सात पांच बोलोगे। तो हमसे कह रहा भैया दशमलव प्रस्तार क्या होगा, after how many digit the decimal, how many digit after the decimal, तो तीन डिजिट होंगी, दशमलव तीन सात पांच। फोर्टी थ्री का आंसर तीन, फोर्टी थ्री का आंसर तीन। क्लियर है? चीजों को बेहतर सीखिए।
43 के बाद 44, which of the following is the terminating decimal, यानी शांत की बात कर रहा है। तो भैया शांत तभी होगा जब नीचे किसका मल्टीपल ना हो, एक बटा तीन, सात, ग्यारह, तेरह इनके ना हो। देखो ये तीन का मल्टीपल है आसांत होगा, ये भी तीन का मल्टीपल आसांत, ये भी तीन का मल्टीपल आसांत, शांत यही है बेचारा। निम्नलिखित में से किस संख्या का शांत दशमलव, शांत चाहिए हमका, का चाहिए शांत। देखो ऊपर तीन का मल्टीपल नहीं पर नीचे है, समझ गए ना, नीचे सात का मल्टीपल है। हाँ, दया दया ग्यारह दस से दस से, अरे सर यहां क्या, अरे देखो उन्नीस बटा चालीस, अब ना नीचे तीन का है, ना सात का, ना ग्यारह, ना तेरह, ना सत्रह, समझ गए ना, चालीस है। A is the right answer, यानी 57 upon 120 is the right answer of this question. कोई कंफ्यूजन नहीं होना ही नहीं है। 49 निम्नलिखित में से कौन संख्या का मान एक शांत दशमलव होगा? शांत यानी टर्मिनेटिंग, समझो तो मुझे तो यही लग गया एक बटा पांच यही शांत है, इसे करोगे नीचे एक बटा पंद्रह, तीन का मल्टीपल है आसांत, नौ पना पैंतालीस ना, ये भी नहीं होगा, नौ पना पैंतालीस भाई एक तीन तो कट जाएगा पर एक तीन तो बना रहेगा ना, इसमें दो तीन आते हैं ना, दो तीन गुणे पांच, एक कट गया, इसमें भी दो तीन, समझ गए ना, एक कटेगा तो एक तो बचेगा ना, यानी A is the right answer. कहता निम्नलिखित में से कौन सा अवसान दशमलव, देखो अवसान का मतलब मुझे नहीं मालूम, जब इसका इंग्लिश वर्जन पढ़ते हैं टर्मिनेटिंग, इसका अर्थ हुआ शांत दशमलव। क्या हुआ शांत, मुझे तो ये दिख गया नौ अट्ठे बहत्तर, देखो ये बहत्तर नौ का मल्टीपल है, ऊपर एक तीन एक तीन बना रहेगा, ये एक तीन बना रहेगा, एक तीन बना रहेगा, यानी C is the right answer. नहीं समझे, बहत्तर नौ का मल्टीपल है पर ऊपर जो वैल्यू नौ का मल्टीपल होगा उसी से काम चलेगा, तो ऊपर नौ का मल्टीपल ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, नौ खुद ही होता है, यानी C is the right answer. कैसा लग रहा है, खुशी मिली कि नहीं मिली? मिल गई होगी खुशी। कहता है निम्नलिखित में से किसका मान आवर्ती दशमलव में नहीं आ सकता, यानी रेकरिंग डेसिमल में नहीं आ सकता। अब रेकरिंग में किसका नहीं आ सकता, यानी शांत दशमलव की बात कर रहा है हमसे, और शांत दशमलव कौन हो सकता है?
नहीं, कह रहा है रेकरिंग डेसिमल में नहीं आ सकता, आवर्ती दशमलव में नहीं आ सकता है, यानी रैकरिंग में नहीं हो सकता। दया दया दया, यही होगा मुझे लग रहा है। सात से भाग दो, सात तीन इक्कीस, यानी ऊपर तीन हुआ, आठ सते छप्पन, यानी तीन बटा आठ वो संख्या होगी जो हमारा क्या होगा, रैकरिंग में नहीं हो सकता। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आवर्ती दशमलव का उदाहरण है? इस बार कह रहा है रैकरिंग बताओ, यानी नॉन टर्मिनेटिंग चाहिए हमको, इस बार नॉन टर्मिनेटिंग चाहिए। दया ढूंढो नॉन टर्मिनेटिंग। देखो 24 ये पांच बार में गया, 12 दूना 12 पंजा ये भी टर्मिनेटिंग है। अब इनमें आ, तीन से काटो, आठ बटा दस ये भी है, यानी B is the right answer. और वैसे भी नीचे 9 का मल्टीपल है 90, तो ऊपर 9 का मल्टीपल होना चाहिए तभी उसके साथ खेला होगा। B is the right answer. Clear है? उनचास के बाद 50 बताएंगे, एक दो तीन चार पांच, पांच, चार पांच क्वेश्चन और बताएंगे। नेक्स्ट टाइप इसका कल कराएंगे मेरे भाई। कहता है निम्नलिखित में से कौन से साधारण भिन्न को दशमलव के रूप में लिखने पर उसका मान सात दशमलव प्राप्त नहीं होगा? उसका मान सात दशमलव प्राप्त नहीं होगा, यानी दस सात दशमलव नहीं प्राप्त होगा, आसान होगा। देखो एक चीज समझो, हम आपको थोड़ा सा आइडिया देंगे। आसांत कह रहा, आसांत होगा, आसांत कौन सा हो सकता है पहले समझो। 45 नौ का मल्टीपल, इक्यासी भी नौ का मल्टीपल, यानी इसका नौ ये खा जाएगा, यानी ये शांत हो जाएगा, ये शांत हो जाएगा। समझ गए? हमें कौन सा चाहिए? आसान चाहिए। ये तीन का मल्टीपल है 48, और ये वो अपने आप को मेंटेन कर लेगा, मुद्दा खत्म। आसान चाहिए। ये नौ का मल्टीपल बट ये नौ का नहीं है, यानी आसांत यही होगा, आसांत यही होगा, बाकी सब शांत। यानी 240 बटा 450। अब इसको जीरो जीरो काट लो, ज्यादा है तो भाग दे दो, तीन से आठ बार में, तीन से पंद्रह बार में, और ये तीन का मल्टीपल बना रहेगा, इसीलिए ये आसांत रहेगा। यानी 50 का आंसर मेरे प्यारे देशवासियों, 50 का आंसर, 50 का आंसर डी हो जाएगा। कैसा लगा?
अरे पचास का आंसर डी हो जाएगा। अब कुछ बच्चे इसी कंफ्यूजन में ये सर क्या करें? अरे देवता देखो ये नौ का मल्टीपल है, ये भी नौ का, तो इसके नौ खत्म कर देगा, ये मुद्दा ही खत्म, ये शांत हो जाएगा, अपने आप को बिल्कुल शांति से रहेगा। अब देखो ये देखो ये शांत हो गया और ये शांत है, शांत कैसे, तीन का मल्टीपल हट जाएगा, 160 हो जाएगा, ऊपर नौ तो नीचे 160 हो गया, तो ये अब नहीं है सात आठ को जो मल्टीपल होता है दुनिया भर का, समझ गए। कहता निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न एक शांत दशमलव है, यानी बिल्कुल शांत दशमलव कौन सा होगा। अब एक चीज समझो, 144 नौ का मल्टीपल है, हमको शांत चाहिए, 144 नौ का मल्टीपल है, ऊपर नौ का मल्टीपल जिसमें होगा वही शांत कर देगा, तीन नहीं होता, छह नहीं होता, बारह नहीं होता, ये आंसर नौ बटा एक सौ चौवालीस एक सौ सोलह होता है, एक बटा सोलह, सॉरी एक बटा सोलह होता है। क्लियर है ना? इक्यावन के बाद बावन, निम्नलिखित में से कौन सी आवर्ती दशमलव नहीं है, यानी रैकरिंग डेसिमल नहीं है, रैकरिंग डेसिमल नहीं है मेरे भाई, रैकरिंग डेसिमल नहीं है, रैकरिंग नहीं है, नहीं, निम्न कौन सा रैकरिंग प्रदान करेगा, रैकरिंग बताएगा, यानी नॉन टर्मिनेटिंग चाहिए। ओके, नॉन टर्मिनेटिंग बता देंगे। एक चीज समझो, जैसे ये नब्बे नौ का मल्टीपल है, ये नहीं तो यही रैकरिंग होगा, फिर भी आपकी आत्मा नहीं मानती तो भाग दो, ये बीस आएगा, ये सात आएगा, ये सात बटा दस आ जाएगा, ये सात बटा चालीस आ जाएगा, यानी यहां ना तीन का, ना सात का, ना ग्यारह का, ना तेरह का, ना तीन सात ग्यारह तेरह, तीन सात ग्यारह तेरह नहीं, ये तीन का बचेगा, यानी सात बटा तीस, ये तीन का मल्टीपल रहेगा। That's why this is the recurring decimal. निम्नलिखित में से किसका मान शांत दशमलव यानी टर्मिनेटिंग चाहिए, इस बार शांत चाहिए। देखो ये छत्तीस हमारा नौ का मल्टीपल होता है, तो यही है, बाकी देखो छत्तीस नौ का तो ऊपर नौ का मल्टीपल ना ये होता है, ना ये होता है, ना ये, यानी इसी को ये शांत कर देगा। न चौ एक बटा चार। कैसा लग रहा है? खुशी मिल रही है ना? बोलो बोलो। तो जो इस तरीके को सीखेगा वो बादशाह, और जो टू जी पना करेगा, सीखेंगे नहीं चाहे जो हो जाए, उसके साथ खेला, क्योंकि कॉन्सेप्ट लिखवा दिया तो आप कॉन्सेप्ट पे वर्क करो। निम्न से वह कौन सा भिन्न है जो आवर्ती दशमलव नहीं देगा? आवर्ती दशमलव नहीं देगा यानी रैकरिंग नहीं देगा, यानी हमें शांत वाला चाहिए, टर्मिनेटिंग वाला चाहिए, ठीक है, शांत दशमलव चाहिए, शांत दशमलव चाहिए। देखो ये आठ सत्ते छप्पन होता है, यानी सात का मल्टीपल ऊपर ढूंढो, ये सात का नहीं, ये सात का नहीं, ये सात का नहीं, ये है।
ये क्योंकि सात बटा छप्पन का मतलब एक बटा आठ, एक बटा आठ मतलब शांत दशमलव हो जाएगा, क्योंकि नीचे सात का मल्टीपल नहीं है। बोलो बोलो, टेल टेल। चौवन के बाद चौवन, चौवन, ठीक है, तो चौवन तक आज अपने सेशन को रखेंगे।